बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 3rd Year में है, होम साइंस का फर्स्ट पेपर आप देख रहे हैं और जिनका भी 8/7/2022 को पेपर होने वाला है, मतलब 8 जुलाई को जिन छात्रों का पेपर होने वाला है, उसके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि आपको मैं जो दो दिन पहले मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देता हूँ वही पेपर में आता है। इसी तरीके से मैं आज भी आपको बता रहा हूँ कि आपको केवल 10 से 11 क्वेश्चन यहाँ बताने वाला हूँ और इन क्वेश्चनों को याद करके 70% आप प्लस लेके आएंगे। और आपने यदि 4 से 5 महीने पहले जो मैंने आपको वीडियो डाली थी उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का दे रखा है, उस पूरे पूरे प्लेलिस्ट को देख लेना जिसमें 18 से 19 क्वेश्चन होंगे। उन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस लाने वाले हैं, मतलब कि आप 2022 के टॉपर बनने वाले हो। आपको टॉपर बनने से कोई नहीं रोक सकता, ये मेरा वादा है आपसे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जी हाँ, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दें और इस वीडियो को लाइक करना है सभी को। और आप सभी लोग मुझसे एक वादा करेंगे, आप जो भी लोग हैं जितने भी हैं, ठीक है, आ, वो सभी लोग एक मुझसे वादा करेंगे और उस वादे में आपको सिर्फ ये करना है, ध्यान से देख लेना मेरी बात को, वादे में सिर्फ आपको ये करना है, जैसे ही आप क्लास में जाते हैं, जैसे ही आप अपने बेंच पे बैठते हैं, तो सभी जितने भी हैं स्टूडेंट आपके आसपास में बैठे हुए, उन सभी स्टूडेंटों से आप Paper Hacker YouTube channel के बारे में बताएंगे और आप उनसे कहेंगे कि Paper Hacker YouTube channel से ही पढ़ाई करना है। मतलब वहाँ पे जो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, जो नोट्स आपको दिए जा रहे हैं, उन्हीं नोट्सों को पढ़ना है, बाकी कुछ और फालतू इधर उधर का नहीं देखना है। क्योंकि आपको 2022, यदि आप 2023 में भी आप पेपर दोगे तो भी आप टॉपर बनने वाले हो। हम आपके साथ हमेशा रहेंगे। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, दोस्तों को शेयर कर देना है, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करना है, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखिए, अब हम क्वेश्चनों को टिक लगवाते हैं और जो मैंने आपसे वादा किया है या जो आपने हमसे वादा किया है, सब बच्चों को, स्टूडेंटों को बताना Paper Hacker के बारे में, तो आप बताइएगा। लाइन जब आ रहे हो, जा रहे हो, किसी से मिल रहे हो, तो आप उनसे कह देना कि Paper Hacker में जो क्वेश्चन बताए जा रहे हैं बस वही पढ़ना है, बाकी कुछ और नहीं देखना है। चलो अब टिक लगा लेते हैं नोट्स गेस पेपर बुक में। पहला क्वेश्चन आपको याद करना है कि वस्त्र विज्ञान क्या होती है, वस्त्र विज्ञान होती क्या है और वस्त्र विज्ञान के महत्व क्या होते हैं। महत्व का मतलब होता है जो उनके इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स देखने को मिले, जो पॉइंट्स देखने को मिलते हैं, उनको आपको देख लेना है। कपास का उत्पादन कैसे होता है और ऊन उत्पादन के बारे में आपको देख लेना है, मतलब कि कपास किस तरीके से उत्पन्न होती है, जी हाँ, उसको ठीक है कैसे बनाया जाता है और कैसे उस, और ऊन को कैसे बनाया जाता है, ये देखेंगे।
धागा क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। धागा क्या है, ये सारे क्वेश्चन आपको लॉन्ग में देखने को मिलेंगे। याद रखना, आपको लॉन्ग और शॉर्ट में आप कंफ्यूजिंग होते हो कि लॉन्ग कौन सा होगा, शॉर्ट कौन सा होगा। तो ये जो क्वेश्चन है ये सब लॉन्ग है, ठीक है। वस्त्र विज्ञान क्या होती है, उसके महत्व के बारे में, उसमें साथ ही साथ क्वेश्चन एक और दे देगा कि कपास उसका उत्पादन और ऊन का उत्पादन बताइए, तो ये लॉन्ग में आएगा, ठीक है। और वहीं देखिए ये क्वेश्चन धागा क्या होता है, धागा के प्रकार, ठीक है, कितने होते हैं। और उसी में आपसे पूछ लेगा कि मूलभूत बुनाइयों में कौन आ, कौन कौन सी होती है, तो मूलभूत बुनाइयाँ कौन कौन सी होती है, बेसिक बुनाई से कहते हैं। तो ये पूरा क्वेश्चन लॉन्ग में बनेगा और आधा बनेगा तो ये शॉर्ट में बनेगा। तो आपको डरना नहीं है, आपके बुक नोट्स गेस पेपर में जहां भी ये क्वेश्चन दे रखा हो वही क्वेश्चन, जैसे धागा दे रखा है तो धागे के बारे में पढ़ लो, धागा क्या होता है, धागा कितने प्रकार होते हैं, तो वहीं आप पढ़ेंगे। मतलब लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। आपके बुक नोट्स गेस पेपर में जैसे भी दे रखे हैं, लॉन्ग दे रखे हैं तो लॉन्ग पढ़ लो, शॉर्ट दे रखे हैं तो शॉर्ट देख लो, समझ रहे हैं। बाकी कोई फालतू कर देखना नहीं है आपको, कोई दिक्कत ही ना है, यही सब कुछ देखना है। अब देखो उसके बाद क्या करना है आपको, दूसरा क्वेश्चन। चलो अब उसके बाद में होता है कताई के प्रकार छोड़ दीजिए, ये है आपको पता होगा सुलाइयों के बारे में, जो जिससे वस्त्र सिले जाते हैं, ठीक है। सुलाइयों द्वारा वस्त्रों के किस कितने प्रकार बुनाया जाता है, मतलब जो बोलने की एक सुलाई होती है लंबी लंबी, उसे हम क्या कहते हैं, सलाइयाँ बोलते हैं, सुलाइयाँ बोलते हैं, सलाई बोलते हैं। तो सलाई के प्रकार सर यहाँ बोला गया है सलाई के प्रकार भी आपको देखना है कितने प्रकार के, देखो यहाँ सलाई होती है। तो सलाई के द्वारा वस्त्र को किस प्रकार बुना जाता है, आप ये क्वेश्चन देख के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, ध्यान से देख लेना, समझ रहे हैं। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके नीचे जाएंगे और आप ये देख रहे हैं ना ब्लीचिंग, ब्लीचिंग प्रक्रिया से वस्त्र में क्या और कैसे परिवर्तन आ जाता है। जब हम ब्लीचिंग किसी वस्त्र में, जब हमारा कोई कपड़ा है उसमें यदि ब्लीचिंग कराई जाती है तो किस तरीके से परिवर्तन आता है वो आप याद करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसको छोड़ देना है और नीचे वाले क्वेश्चन इसको पढ़ना है। देखो यहाँ बोला गया है सिलाई मशीन में, सिलाई मशीन के जो पुर्जे होते हैं उनके आपको नाम याद होना बहुत ज़रूरी है और कौन कौन सी खराबियां आ जाती हैं और उस सिलाई मशीन में कौन कौन सी खराबियां आ जाती हैं उनको आपको देखना है। ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाएगा, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि शॉर्ट में भी ये क्वेश्चन बन जाए तो भी आप लिख देंगे, यदि आपके नोट्स में शॉर्ट में ये दे रखा है तो आप शॉर्ट में पढ़ लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो सिलाई के कौन कौन से उपकरण होते हैं, वो किस प्रकार, देखो कह रहा है उन्हें किस प्रकार लेना चाहिए। तो सिलाई के कौन कौन से उपकरण है, मतलब किस किस द्वारा हम सिल सकते हैं उनके बारे में आपको देखना है। वस्त्रों के चुनाव में किन किन बातों का ध्यान रखना महत्वपूर्ण है, मतलब यदि आप मार्केट से वस्त्र खरीदने जा रहे हो, मतलब आप वस्त्र लेने जा रहे हो, तो आपको कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है।
वो आपको देखना है, ठीक है। और यहाँ कह रहा है गृहिक कह सकते हैं जो गृहयोगी वस्त्र होते हैं, मतलब गृह में उपयोगी, मतलब गृह उपयोगी कह सकते हैं, जो गृह घर में जो उपयोग करने वाले वस्त्र हैं वो कौन कौन से होते हैं, उन वस्त्रों के बारे में आपको याद करना बहुत ज़रूरी है। कॉलेज जाने वाली लड़कियों के लिए वस्त्रों का चुनाव, मतलब यदि आप कोई कॉलेज में यदि कोई लड़की जा रही है तो उसके लिए आप किस तरीके के वस्त्र देंगे, कॉटन देंगे, ऊन का वस्त्र देंगे, कैसा देंगे, तो वो आपको याद करना है। परिधान रचना को छोड़ देना है। और ये क्वेश्चन आप देख लेना कि जो जो ड्राफ्टिंग होता है, ठीक है, ड्राफ्टिंग के लिए आवश्यक वस्तु कौन कौन सी होती है, उन वस्तुओं के बारे में आपको याद कर लेना है। ऊन जब ऊन के प्रकार पढ़ोगे, उनका उत्पादन पढ़ोगे, तो वही ऊन की विशेषता भी आप ऊपर देख लेना, ठीक है। सोना चांदी किस प्रकार तंतु है छोड़ देना। शादी कह रहा है, शादी यहाँ क्या देखो, एक होता है शादी बुनाई किसे कहते हैं, ठीक है, एक होता है शादी, एक होता है बुनाई की जाती है। तो देखो शादी बुनाई कैसे की जाती है, तो शादी बुनाई कैसे की जाती है उसके बारे में आपको देख लेना है। ये है आपका एक है नक्शा, नक्शा है नक्काशी, एक नक्काशी वाला होता है ना परिसज्जा, परिसज्जा होता है एक नक्काशी परिसज्जा, मतलब एक नक्काशी टाइप का जो होता है ना, निकालते हैं तो एक एक अच्छा सा आ, कह सकते हैं एक परिसज्जा बनाते हैं, उसको बारे में आपको देखना है। रंग वस्त्र, ये देखिए कह सकते हैं रंग वस्त्र पर कैसे चढ़ता है, ये आपको मतलब कोई एक कोई कपड़ा है उस पर किस तरीके से रंग चलाया जाता है उसके बारे में आपको देखना है यहाँ बस। और ये है आपका स्क्रीन छपाई वाली मशीन, आप देख रहे हैं जो स्क्रीन छपाई पर टिप्पणी लिखी है, तो आप ये बस इतना देख लेना है 2022 में, बाकी कुछ और देखने की जरूरत तो नहीं पड़ेगी। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो आपके पेपर में बनेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना है, कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में हमसे ज़रूर पूछना है, ठीक है। और इससे बाहर कुछ पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। आप चैनल को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए। कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में हमसे ज़रूर पूछिए और हर क्वेश्चन का आंसर हम सटीक देंगे, ठीक है। और आपको पीडीएफ नोट्स डाउनलोड करना है तो paper hacker dot in website पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी अपने दोस्तों को Paper Hacker के बारे में ज़रूर बताइए। Thank you.